Guys welcome back to my channel this is your Neeru ma'am और आज हम Class 10 की वीडियो को आगे बढ़ा रहे हैं और आज हम करने वाले हैं संयोजन अभिक्रिया, या आज का टॉपिक है रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार। पहला टॉपिक है आज का रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार और उसके अंदर आज हम हेडिंग पढ़ने वाले हैं संयोजन अभिक्रिया, जिसको हम इंग्लिश में Addition reaction कहते हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और पीछे वाली वीडियोस को ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आप पीछे वाली वीडियोस को नहीं देखेंगे तो आगे का कुछ भी समझ नहीं आएगा। तो पीछे वाली वीडियोस को ज़रूर देखें। आगे बढ़ाते हैं वीडियो को। तो आज का हमारा पहला टॉपिक है संयोजन अभिक्रिया। टॉपिक है आज का रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार। जो पीछे वाला टॉपिक था उसे आगे चल रहा है, रासायनिक अभिक्रियाओं के प्रकार। और पहला टॉपिक है आज का संयोजन अभिक्रिया। ये हम अभिक्रियाओं के प्रकार के अंदर ही पढ़ रहे हैं और पहला प्रकार है संयोजन अभिक्रिया, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं Addition reaction. तो आज हम ये पढ़ने वाले हैं। ये डेफिनेशन आपसे क्या कहती है कि वे अभिक्रियाएँ जिनमें दो या दो से अधिक अभिकारक, अब अभिकारक क्या होते हैं, उत्पाद क्या होते हैं, वो जब आप पीछे वाली वीडियोस पढ़ेंगे आपको तभी समझ आएगा, वरना समझ नहीं आएगा। वे अभिक्रिया जिनमें दो या दो से अधिक अभिकारक परस्पर संयुक्त होकर, मतलब कि जुड़कर एकल उत्पाद का निर्माण करते हैं। एकल उत्पाद मतलब एक उत्पाद का निर्माण करते हैं, ऐसी अभिक्रियाओं को हम संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। सिंपल सा एग्जाम्पल समझाऊं तो two plus two is equals to four, मतलब दो या दो से अधिक चीज़ें मिलती हैं और दो या दो से अधिक चीज़ें मिलकर एक चीज़ बनाती हैं। तो इस टाइप की अभिक्रियाओं को हम संयोजन अभिक्रिया कहते हैं। नीचे एग्जाम्पल भी दिखाई दे रहा है आपको कि ए प्लस बी ने क्या बना कर दिया, सी। ये है अभिकारक, ये है उत्पाद। तो ए प्लस बी ने क्या बना कर दिया, सी। दो अभिकारकों ने आपको एक उत्पाद बना कर दिया है। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं कहलाती हैं संयोजन अभिक्रियाएं। ओके, एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं कुछ इसके, जैसे कि जल का निर्माण, पहला एग्जाम्पल इसका। जल के निर्माण में होता क्या है कि यहाँ पर एच टू लिखा हुआ है, टू एच टू लिखा हुआ है, ये गैस अवस्था में है, ये ऑक्सीजन है, ये भी गैस अवस्था में है। अब ये दो परमाणु, दो अणु मिलकर, ये कितने अणु हैं, दो अणु, और ये दो अणु मिलकर, ये वाला अणु और ये वाला अणु मिलकर एक अणु बनाने का काम करते हैं, जो कि है आपका जल। एच टू ओ क्या होता है, जल। तो यह आपके जल का दो अणु बनाने का काम करते हैं। बेसिकली यहाँ पर भी दो अभिकारकों ने पार्टिसिपेट किया और दो अभिकारकों ने पार्टिसिपेट कर कर एक उत्पाद बनाने का काम किया। तो इस प्रकार की अभिक्रियाएं क्या कहलाती हैं, संयोजन अभिक्रियाएं। आगे का नेक्स्ट एक और एग्जाम्पल पढ़ लेते हैं, कोयले का दहन। कोयला मतलब कार्बन, ठीक है, कार्बन सॉलिड अवस्था में होता है। जब ये ऑक्सीजन के साथ, ऑक्सीजन गैस के साथ में क्रिया करता है, मतलब एक ये हो गया और एक ये हो गया, वन प्लस वन हो गया, और ये मिलकर एक उत्पाद बनाने का काम करता है, ठीक है, वन प्लस वन वन बनाने का काम करता है, या फिर उसे हम टू बोल सकते हैं। तो ये यहाँ पर एक ही उत्पाद बनाने का काम करता है, जो कि आपका कार्बन डाइऑक्साइड, और कार्बन डाइऑक्साइड गैस अवस्था में होती है। तो यहाँ इसकी स्टेट भी लिखी हुई है।
तो इस तरीके से ये आपकी संयोजन अभिक्रियाओं के एग्जाम्पल्स थे, डेफिनेशन थी। I hope आप सबको समझ आया होगा ये टॉपिक। तो आज हमारा अब रासायनिक अभिक्रियाओं का ये पहला प्रकार था जो कि कंप्लीट होता है, जो कि है संयोजन अभिक्रियाएं। ओके।